नमस्कार दोस्तों, मैं बिकोवल आज इस video में बात करने वाला हूँ कि बिहार शिक्षक की बहुत बड़ी वैकेंसी निकल कर आ रही है। जी हाँ दोस्तों, आपने सही सुना, मैं आज इस video के अंतर्गत बताने वाला हूँ कि बिहार शिक्षक की बहुत बड़ी बम्पर बहाली निकलने वाली है, जो लॉकडाउन बाद इसका आवेदन स्टार्ट कर दिया जाएगा। तो कब से आवेदन स्टार्ट होगा और कितने कैटेगरी है, कौन कौन से Syllabus इसमें होंगे, वो मैं आपको इस video के माध्यम से बताने वाला हूँ। जी हाँ दोस्तों, आप मेरे video में बन रहे हैं तो चलिए हम आपको बताने वाले हैं कि किस दिन से ये आवेदन ऑनलाइन किए जाएंगे और इसके क्राइटेरिया क्या है, इसका Syllabus क्या है, वो मैं इस पर चर्चा करने वाला हूँ और इसमें बारे में बताने वाला हूँ कि इसका एप्लीकेशन कब से डलाएंगे, इसका Date कब से है, Syllabus कब से होंगे, Exam पैटर्न क्या है, एक question paper क्या आएंगे, वो मैं सारी डिटेल जो है इस video के माध्यम से बताने वाला हूँ। तो चलिए हम video में आगे बढ़ते हैं। उससे पहले हम बात कर लेते हैं कि अगर आपने अभी तक मेरे Berojgar Yoddha चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो चलिए हम video में आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं कि Bihar TET के एप्लीकेशन कब से फॉर्म भराएंगे और उसका Date कब है कब है नहीं है, वो मैं आपको बात करने वाला हूँ। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि Bihar TET जिसको ऑर्गेनाइजेशन खुद बिहार स्कूल एग्जामिनेशन बोर्ड कर रहे हैं और ये जो फॉर्म, ये जो Exam होंगे ये ऑफलाइन Exam होंगे और इसका स्टेटस में अभी जो बताया जा रहा है कि इसके नोटिफिकेशन जो है अभी नहीं रिलीज़ किए गए हैं, इसका Date अभी रिलीज़ नहीं किए गए हैं, बल्कि ये जर, ये ज़रूर बता दिए गए हैं कि नोटिफिकेशन Date जो है इसको आपको अगस्त 2020 में आ जाएंगे और इसका रजिस्ट्रेशन जो है सितंबर के पहले सप्ताह से ही स्टार्ट हो जाएगा। वही हम इसका अप्लाई की बात करते हैं तो तीसरे सप्ताह, सितंबर के तीसरे सप्ताह से जो है इसका अप्लाई भी स्टार्ट हो जाएगा। और इसका जहाँ तक पे और जहाँ तक इसके हम last date to pay the fee online की हम बात करते हैं तो ये भी जो है आपको सितंबर के तीसरे सप्ताह में ही कर दिया जाएगा। जबकि हम इसकी एडमिट कार्ड रिलीज की बात करते हैं कि आपको एडमिट कार्ड कब तक निकल कर आ जाएंगे, तो ये जो है आपको अक्टूबर के लास्ट वीक तक जो है इसके एडमिट कार्ड रिलीज कर दिए जाएंगे। वही Exam की इसके हम बात करते हैं, B T, B T E T के Exam की हम बात करते हैं तो इसका जो Exam होंगे वो आपको नवंबर 2020 तक Exam होंगे। वहीं इसका result जो है आपको दिसंबर 2020 तक जो है इसका result जारी करने की संभावना है, जो कि आपको Tantatively में दर्शाया गया है, जिसमें आपको आगे भी हो सकते हैं पीछे भी हो सकते हैं, इसमें फिक्स ये चीज़ नहीं दर्शाया गया है result के बारे में। वही हम इसके एज लिमिट और क्राइटेरिया पेपर वन पेपर टू सारे चीज़ के बारे में हम आपको टर्म बाय टर्म बताते चलते हैं। तो जैसा कि हम आपको बताते हैं कि इसमें दो पेपर में बांट दिया गया है Exam को, एक पेपर वन में और एक पेपर टू में बांट दिया गया है। तो पेपर वन किसके लिए दिया गया है, तो जो कैंडिडेट वन से लेकर फिफ्थ क्लास के स्टूडेंट को पढ़ाना चाह पढ़ाने के लिए फॉर्म डालना चाहते हैं वो उस पेपर वन में करेंगे, और जो पेपर टू जो कैंडिडेट सिक्स से लेकर एट तक के स्टूडेंट्स को पढ़ाना चाहते हैं वो पेपर टू में आएंगे। वही हम इसकी बात करते हैं तो इसकी एज की बात करते हैं तो मेल के लिए जो इसके एज होंगे वो सैंतीस साल तक होंगे, फीमेल के लिए हम एज की बात करते हैं तो चालीस साल तक होंगे। वही ओबीसी की बात करेंगे, रिजर्व की बात करेंगे तो वो आपको चालीस साल तक हो जाएंगे। वही एससी एसटी रिजर्व की बात करेंगे तो वो आपको बयालीस साल तक के हो जाएंगे। वही हम इसके पेपर वन Eligibility इसके क्या है पेपर वन में वो हम आपको बताते चलते हैं। तो इसके लिए जो है आपको बीएससी बीए प्लस में डिग्री होना आवश्यक है, जिसमें आपको फिफ्टी परसेंट मिनिमम मार्क्स होना जरूरी है। उसके साथ ही बीएड क्वालिफिकेशन भी होना बहुत ही जरूरी है। वही हम पेपर टू की बात करते हैं तो आपको जो है क्लास ट्वेल्थ में और ग्रेजुएशन होना चाहिए और उसके साथ ही आपको बीएड और मास्टर डिग्री भी, बीएड के जो मास्टर डिग्री होता है वो आपको होना चाहिए। वही हम इसके आगे की हम बात करते हैं, कक्षा वन टू फाइव यानी पेपर वन की बात करते हैं तो इसमें क्या क्या दिया गया है वो हम आपको बताते चलते हैं। तो जैसा कि आपको हम फिर से एक बार बता दें कि अभी जस्ट हम बात, बात कर रहे हैं जिसमें हम आपको बता रहे हैं कि इसके लिए जो आपको मिनिमम फिफ्टी परसेंट मार्क्स जो है होने चाहिए इसको फॉर्म डालने के लिए आपका, और उसके बाद जो है आपको बीएड का भी सर्टिफिकेट होना चाहिए। वही हम पेपर टू की बात करते हैं तो सिक्स से लेकर एट की बात करते हैं तो उसमें जो है आपको बी ए बी एस सी उत्तीर्ण होना चाहिए और उसके साथ ही उसमें भी जो है फिफ्टी परसेंट मार्क्स के साथ उत्तीर्ण होना चाहिए और उसके साथ ही आपको बीएड का एक वर्षीय स्नातक डिग्री भी होना चाहिए। वही जब हम इसके Exam पैटर्न की बात करते हैं तो इसमें Exam में कौन कौन से किस किस रिलेट से जो है, किस किस सब्जेक्ट से जो है Exam पूछे जाएंगे वो मैं आपको बताते चलता हूं। तो जैसा कि जो आप देख पा रहे हैं कि चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागॉजी से जो है आपको तीस क्वेश्चंस पूछे जाएंगे जो कि तीस मार्क्स से होंगे। वही लैंग्वेज वन की बात करते हैं जहाँ पर हिंदी और उर्दू की बात करते हैं तो उसमें भी आपको तीस क्वेश्चन होंगे जो कि तीस मार्क्स से होंगे। वही लैंग्वेज टू की बात करते हैं, उर्दू और बांग्ला की बात करते हैं तो उससे जो है आपको तीस क्वेश्चन होंगे जो कि तीस मार्क्स से होंगे। वही मैथमेटिक्स की बात करते हैं चौथे नंबर में तो वो भी आपको तीस क्वेश्चन तीस मार्क्स के होंगे। वही इन्वायरमेंट स्टडीज़ की बात करते हैं तो वो भी आपको जो होंगे तीस क्वेश्चंस तीस मार्क्स, यानी कि टोटल जो आपको डेढ़ सौ क्वेश्चंस होंगे जो कि डेढ़ सौ मार्क्स के होंगे। और जो आपके Exam टाइम जो होंगे वो भी दो घंटा तीस मिनट के होंगे, जो कि B T E T paper one जो कि वन से लेकर फाइव के स्टूडेंट को पढ़ाने के लिए जो शिक्षक बहाल होना चाहते हैं उसका ये Exam पैटर्न है। वही हम सिक्स से लेकर एट तक के B T two paper two की बात करते हैं तो उसमें जो है आपको सेम टू सेम है, कुछ चेंजिंग किया गया है, ज़्यादा कुछ चेंजिंग नहीं है, उसमें भी हम आपको चर्चा करते हैं। जैसा कि पेपर वन में हम बात करते हैं सब्जेक्ट वन में चाइल्ड डेवलपमेंट एपेडोलॉजी में, जिसमें आपको तीस क्वेश्चन है वो भी आपको तीस मार्क्स से होंगे। लैंग्वेज वन में आपको कुछ ज़्यादा एक्स्ट्रा आ जाता है जिसमें हिंदी, उर्दू, बांग्ला, मैथिली और लैंग्वेज वन आप जो भी यूज करते हैं वो आपको इसमें फिलअप करने होंगे। वही लैंग्वेज टू की हम बात करते हैं तो उसमें भी one out of Hindi, Urdu, Bangla, इसमें कोई वन ही एक चूज करने होंगे। वही हम कंपलसरी सब्जेक्ट की बात करते हैं जिसमें मास्टर डिग्री, आप बीएड की मास्टर डिग्री जो लिए हुए हैं वो कंपलसरी सब्जेक्ट होना चाहिए, जो कि आपको मैथ मैथमेटिक्स है या साइंस है या सोशल स्टडी या सोशल है ईटीसी, वो आपको चूज करने पड़ेंगे। वही हम इसकी जो क्वेश्चंस की बात करते हैं तो वो आपको साठ क्वेश्चंस होंगे, जो कंपलसरी सब्जेक्ट होंगे टोटल क्वेश्चंस होंगे आपको साठ क्वेश्चंस होंगे जिसमें साठ मार्क्स होंगे और इसके जो टाइम ड्यूरेशन होंगे वो दो घंटा तीस मिनट के होंगे। टोटल होंगे डेढ़ सौ क्वेश्चन, डेढ़ सौ मिनट के, डेढ़ सौ क्वेश्चन जो होंगे आपको दो घंटा तीस मिनट के होंगे। वहीं इसकी कट ऑफ मार्क की हम बात करते हैं तो बीटी Exam के जो कट ऑफ मार्क होंगे 2020 के जो कट ऑफ मार्क होंगे वो जनरल कैटेगरी के लिए नब्बे पर पासिंग मार्क होंगे। वही ओबीसी, बीसी और फीमेल की हम बात करते हैं तो वो आपको तिरासी पे पासिंग मार्क्स होंगे। वहीं एस सी एस टी की हम बात करते हैं तो इसके जो पासिंग मार्क्स होंगे वो आपको पचहत्तर होंगे पासिंग मार्क्स। वही इसके हम चलिए हम बात करते हैं बिहार टीचर Eligibility टेस्ट के कैटेगरी के, इसके फ़ी कितने लगेंगे, Application Fee कितने लगेंगे, उसकी भी हम चर्चा कर देते हैं। तो जहाँ तक हम आपको बता रहे हैं, जहाँ तक ये देख पा रहे हैं कि पेपर वन और पेपर टू अगर दोनों आप जो फॉर्म दोनों आप फॉर्म फिलअप करते हैं और दोनों का Exam देते हैं तो उसके लिए आपको अलग अलग अगर देते हैं तो पेपर वन के लिए चार सौ, पेपर टू के लिए चार सौ, अगर दोनों का देते हैं तो आपको छः सौ रुपये लगते हैं। वही एस सी एस टी के लिए जो है आपको पेपर वन का दो सौ है और पेपर टू का जो है दो सौ, यानी कि टोटल जो है आपको तीन सौ ही लगेंगे अगर दोनों का Exam देते हैं तो। लेकिन उसका फॉर्म अप्लाई कैसे होगा, उसका website क्या है, ये भी मैं आपको बता देता हूँ। उसका website है W W dot B S C B online dot net, वो मैं आपको video के अंत के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। आप वहां से भी जो है फ्यूचर में जब फॉर्म अप्लाई करना होगा तो आप वहां से जो है उसका उपयोग कर सकते हैं। इसका जो Exam होगा ये ऑफलाइन में होगा और इसमें कौन कौन से पेपर वन के लिए कौन कौन से सब्जेक्ट होंगे तो ये भी मैं आपको चर्चा कर देता हूँ कि कौन कौन से सब्जेक्ट के लिए टीचर बहाल होंगे। तो जैसा कि मैं आपको बता दूँ कि हिंदी, दूसरा उर्दू, तीसरा संस्कृत, चौथा इंग्लिश और पांचवा मैथ और छठा जो है सोशल स्टडीज, ये आपको पेपर वन में आते हैं, ठीक है। और वही हम पेपर टू की बात करते हैं जो कि सिक्स से लेकर एट तक के जो कैंडिडेट बहाल होंगे उसके लिए कौन कौन से सब्जेक्ट के लिए बहाल होंगे ये भी मैं आपको बता देना चाहता हूँ। तो पहला जो है इंग्लिश है, दूसरा मैथ होंगे, तीसरा फिजिक्स होंगे, चौथा केमिस्ट्री होंगे, पांचवा जूलॉजी होंगे, सातवां बोटनी होंगे और आठवां कंप्यूटर साइंस हो गए। इतने इतने के लिए जो है candidates बहाल किए जाएंगे। ये जो मैं आपको इस btet का जो Exam होने वाला है, इसका जो एप्लीकेशंस आने वाले हैं सितंबर माह के लिए, इसकी सारी जो फुल डिटेल है मैं आपको इस video के माध्यम से बता रहा हूं। अगर आपको ये video अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए एवं बेल आइकन को दबाना ना भूलें एवं दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिए। धन्यवाद।